बारत के इस मंदिर को थप थपाने पर आती है तमरू की आवाज निर्माण में लगे थे 49 साल और बेहत दिल्चस्प है इसकी कहानी हिमानचल प्रदेश की सोलोन में इस्थित इस मंदिर का नाम जटोली स्यू मंदिर है बताया जाता है कि इस मंदिर की उचाई 111 पुट है दावा यहां तक किया जाता है कि इस मंदिर की गिंती एसिया की सबसे उचे स्यू मंदिर में होती है कहा जाता है कि इस मंदिर का ऐसा निर्माण किया गया है जो देखते ही बनता है जटोली स्यू मंदिर इस दुनिया में रहस्यों की कमी नहीं है चाहें बात इंसानों की हो जानवर की हो या फिर जगों की समय समय पर इसके बारे में चौकानी वाली खुलासे होते रहते हैं कईयों की गुत्थी तो आज तक नहीं सुरूँ सकी इसी कड़ी में आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बतानी जा रहे हैं जिसकी रहस्य से आज तक पड़दा नहीं उठ सका कहा जाता है कि इस मंदिर को थप थपाने पर डमरू की आवाज निकलती है ये बात सुनने में भले ही आपको अजीव लग रहा हो लेकिन क्या सच है तो आईए जानते हैं इस मंदिर के बारे में कुछ दिल्चस्प बाते हैं हिमानचल प्रदेश की सोलोन में इस दित इस मंदिर का नाम जटोली सिव मंदिर है बताया जाता है कि इस मंदिर की उचाई 111 फुट है दावा यहां तक किया जाता है कि इस मंदिर की गिंती एसिया की सबसे उचे सिव मंदिर में होती है कहा जाता है कि इस मंदिर का ऐसा निर्माड किया गया है जो देखते ही बनता है ऐसी माननता है कि पौराडिक काल में यहां भगवान सिव कुछ समय के लिए आकर रहे थे वही साल 1950 में स्वामी कृष्णानंद परमहंस नाम के एक साधू यहां आए और उनके दिसान नर्दीस पर जटोली स्यू मंदर का निर्माड कारिश सुरू हुआ साल 1974 में मंदर की निव रखी गई लेकिन साल 1983 में उन्होंने समाधी ले ली इसके बावजूद मंदर निर्माड का कारिश चलता रहा और मंदर बनने में लगा 49 साल का समय ऐसा कहा जाता है कि अगर मंदर की बाहर से पत्थर को कोई भी थप थपाता है तो डमरू की आवाज आती है इस मंदर को देखने के लिए देश बिदेश से लोग आते हैं इतना ही नहीं देश बिदेश की सरधालों ने भी इस मंदिर को निर्माड कराने में पैसे लगाये थे इस मंदिर को बनाने में तकरीवन 49 साल का समय लगा था इस मंदिर के ऊपर 11 फुट उचा एक बिसाल सोने का कलस इस्थापित है जो उसे काफी खास बना देता है तो आपको जब यहां आने का मौका मिले तो इस मंदिर का दर्सन जरूर करें